जैश्रीमर नारायन दोस्तों आपका स्वागत है हमारे हिंदु धर्म में गाई को सबसे पूजनिय माना जाता है साती हमारे हिंदु धर्म में गाई को माता का दर्जा दिया जाता है पुरानों में भी गाई की पूजा का खास महत बताया गया है जो व्यक्ति गव माता की सेवा और सब प्रकार से उनका अनुसरन करता है तो उस पर संतुष्ट होकर गव माता आतियंत दुडलब बर प्रदान करती है संतान परंपरा में गाय, गंगा और गायतरी का बहुत जादा धार्मिक मैत्व है माननेता है कि गव माता की शरीर पर 33 कोटी देवी देवताओं का वास होता है इन सभी देवताओं की पूर्ण करपाओं से प्राप्त होती है गउ सेवा से ना सिर्फ इस जन्में बलकि पूर्व जन्म के दोश भी दूर हो जाते हैं वहीं पुरानों में कई ऐसे उपाई बताए गए हैं जिन्हें अगर आप पूर्णिमा के दिन करते हैं तो आप मातर 24 24 घंटे के अंदर आपकी कितनी भी बड़ी परिशानी क्यों ना हो वो समाप्त हो जाएगी इसलिए अगर आपकी कोई भी बड़ी परिशानी आपका पीछा नहीं छोड़ रही है तो आप इन उपायों को कर सकते हैं अवश्य ही आपकी परिशानी समाप्त हो जाएगी निर किया जा सकता है जोतिशास के नुसार पूर्णिमा का जो दिन है वो बेहदिश्यों पाना जाता है इस दिन अगर आप लाल गाये को सफेज चावल और रोटी खिलाते हैं तो धन संपत्ति का आगमन होता है व्यक्ति की सभी मनों कामनाय पूर्ण होती है और जीवन में पूर्णिमा के दिन पूजन के बाद में गाये को ये चीजें आप जरूर से खिलाएं और ये चीजें खिलाने से आपका घर सुख सम्रिद्धी और शांती से परिपून हो जाएगा इसके लावा अगर आप अपने पिछले जन्म के पापों से मुक्ति चाहते हैं तो पूर पूर्णिमा के दिन लाल गाये को एक मुठी जों खिलाने से आरोगया और ब्रहमा के प्राप्ति होती है साथी घर में बरकत बनी रहती और मालक्षमी का वास होता है जैसे कि हम सभी जानते हैं कि गाये को हिंदू सनातन धर में गाये को बहुत बड़ा दर्जा दिया गया ह गाये को बहुत ही खास और महत्पून माना गया है बहुत से लोग गाये को रोटी खिला करके अपने अंजाने पापों से मुक्ति पा सकते हैं और वो इसलिए भी ऐसा करते हैं इसके लिए आप पूर्णिमा के दिन सबसे पहली रोटी गव माता के लिए बनाएं और उस रो करिया है यह आपको सफेद गई के साथ में करना है क्योंकि सफेद गई को हमारे धर में सबसेज्द की पूझनिय माना जाता है मंत्र अम्हा लक्षमी ने अम्हा इसमान अपने जाप करना है ॏसए करने से आपकी हर प्रकार की परिशानी खत्म हो जाएगी साथ ही 33 निधि को सदा सदा के लिए दूर अगर आप करना चाहते हैं तो अपने घर में गव पूजन जरूर से करें सबी नवगरह शांत हो जाते हैं अपके जीवन से समस्त प्रेशनिया दूर हो जाती है जोतिष के मुदाबिक अगर आप सही समय पर गोमाता को सिर्फ एक रोटी खिला दें तो उसका भी फल आपको मिलता है हर तरीके के कश्ट मिट जाते हैं और शुक्षान्ति आती है हिंदु धर्म के नुसार गाय को रोटी पूरे दिन में एक विशेश मूर्थ में खिलानी चाहिए अगर आप इस मूरत में यानि की समय में गाय को रोटी खिला परिवार में विपदाय आती रहती हैं गरीबी छोड़ कर नहीं जाती है ऐसी इस्तिती में दोपैर 12 बजे से लेकर के शाम के 7 बजे तक अलग अलग तरह का नाज इसको पीज करके उसकी रोटी या फिर जों और जुआर से बने आटे की रोटी आपको गाय को खिलानी चाह वे कुछ नियमों को ध्यान में नहीं रखते हैं जिसकी वजह से उनकी खिलाई सारी रोटी व्यर्थ चली जाती है और इसलिए गाय को रोटी खिलाएं लेकिन रोटी को सही तरीके से खिलाएं जिससे आपको उसका फायदा मिल सके गाय को कभी भी बासी रोटी नहीं खिला तो आपकी कोई भी समस्या का समधान नहीं होगा और गाए जब बैठी हो तब भी रोटी खिलाना सबसे अच्छा माना जाता है हाला कि जब गाई खड़ी हो तब भी आप रोटी खिला सकते हैं अगर आप अपनी किसी खास परेशानी से निजात पाना चाहते हैं तो जैसा कि बताया है कि 12 बज़े से लेकर के 7 बज़े के बीच में ही आपको रोटी खिलानी है वो भी आपको तरह तरह के अनाज की रोटी बना करके खिलानी है लेकिन अगर हम आम तोर पर बात करें तो गाई को सुभा के समय रोटी खिलाया जाना चाहिए शाम के समय रोटी खिलाना अच्छा नहीं माना चाहता जिस तरीके से गाई को रोटी खिलाना बताया गया है आपको उसी तरीके से रोटी खिलानी चाहिए तब ही आपके मनो कामना पौन होगी और आईए अब जान लेते हैं ऐसे तेरा अलोकिक फाइदे जो कि आपको गाई को रोटी खिलाने से मिल सकते हैं आपको कितनी ही परेश इतना भी नहीं करते जिसका अर्थ यह है कि उनके पास सभी प्रकार के सुख और सुविधाय वह हासिल कर लेते हैं यदि आप भी उन्नती करना चाहते हैं आपकी तरक्की नहीं हो रही है तो गाय को रोज से रोटी खिलाना शुरू कर दीजिए ऐसा माना जाता है कि गाय को ग गाय को रोटी खिलाने का एक और फायदा ये भी है कि ये बिगड़ा काम बनाने का कारे करती है यदि किसी का कोई कारे नहीं हो रहा है आप काफी जतन कर चुके हैं लेकिन आपको सफलता नहीं मिल रही है तो गाय को गुड के साथ में रोटी खिलाएं इससे बिगड़े का सए होने की अमीद होगी गाय को गुर के साथ में रोटी खिलाने इसे हर शेतर के अंदर आपको सफलता मिलती बहुत से लोग पुन्य architect माने के चुख होते इस प्रकार के लोगों को गाय को रोटी खिलाना चाहिए और लॉक का दान करना चाहिए यही सबसे बड़ा दान माना गया है गाय को रोटी खिलाने का फाइदा ये भी है कि उसे संसार के सभी सुख प्राप्त होते हैं जो इनसान रोजाना गाय को रोटी देता है उसे संसार के सभी सुख मिलते हैं और उसके बच्चे काफी बेतरी जीवन जीते हैं आजकल हर इंसान की कोई न कोई बड़ी इच्छा होती है और काफी कोशिश के बाद भी वो पूरी नहीं होती है इसलिए जो इंसान चाहता है उसकी पूरी हो उसकी सारी मनोकामना है जो वो चाहता है तो उसे गाय को रोटी देना शुरू कर देना चाहिए गाय इच्छा पूरी करने में मदद करती है और ऐसा करने से जल्दी ही इच्छा पून हो जाती है यदि आपके ग्रह खराब चल रहे हैं और आपको किसी ने बताया है तो इसका मतलब यह है कि आपको गाय को रोटी देने की जरूरत है यदि आप गाय को रोटी खिनाएंगे तो आपके ग्रह शुप फल देने लग जाएंगे बहुत से लोग अपने ग्रहों को अनुकूल करने के लिए गाय को रोटी देते हैं यदि आपको पता नहीं है तो भी आपके ग्रह आपके उपर अनुकूल या फिर पतीकूल प्रभाव दे रहे हैं तो आपको करना ये अपनी नकारात्मक ओरजा को दूर करता है, यदि आप अपने मन को शांत करना चाहते हैं तो शांति का आनन लेना चाहते हैं तो गाय को रोटी दिना बिल्कूल भी ना भूलें जो लोग गरीब है या फिर जिनके बिसनस के अंदर फाइदा नहीं हो रहा है उँनको गा बिजनस आपके तरक्की करने लगेगा और आपका काम जो है सफलता की सीड़ियां चड़ने लगेगा यदि नौकरी के अंदर आपके तरक्की नहीं हो रही है तो भी आप यह उपाई कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि गाए के अंदर 33 देवी देवता यानि 33 कोटी देवताओं का निवास माना जाता है ऐसी स्तिती के अंदर हम गाय को रोटी खिलाते हैं तो उन सभी का शिरवाद हम एक साथ प्राप्त करते हैं जो की काफी अच्छा शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है कि रोजाना गाय को ताजा रोटी खिलाने से विग्न बाधाय दू दूर हो जाती है ऐसा भी कहा जाता है कि जिस घर के अंदर गाई की सेवा की जाती है वहाँ पर किसी भी प्रकार की परेशानी गाई नहीं आने देती है वह परेशानी उपर ले लेती है गाई को रोटी खिलाने से पितर दोश भी दूर होता है पितर दोश का मतलब होता है कि जो लोग मर चुके हैं और वे नीच योनी के अंदर चले गए हैं या फिर वो काफी दुखी हो गए हैं एक तरह से प्रेत ही पितर दोश पैदा करते हैं तो गाए को रोटी देने से उन्हें शांती मिलती है वे चाहते हैं कि आप उनको एक नीच योनी से निकाले एक तरह से पितर दोश पैदा करते हैं तो गाए को रोटी देने से उनको शांती मिलती है और आपको पित्रों का अशिरवात भी प्राप्त होता है यह जानकारी यहीं तक ही उमीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाब उठाएंगे जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर देजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी न भूले क्योंकि यहां पर इस तरीके की महत पून जानकारी है तो चलिए मिलते हैं नहीं वीडियो में नहीं जानकारी के साथ जैश्री मन नारायन द